नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान के लाखों विद्यार्थियों के लिए जो बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जो प्राइवेट और स्वयंपाठी विद्यार्थी है, नॉन कॉलेजिएट विद्यार्थी है, उनके लिए बहुत बड़ी खबर दोस्तों निकल कर आ रही है कि फाइनल ईयर के अतिरिक्त उनको भी दोस्तों प्रमोट किया जाएगा। अभी तक दोस्तों मैं आपको बता दूं, बहुत बड़ी ये संशय की स्थिति बनी हुई थी कि नियमित विद्यार्थियों को तो फाइनल के अतिरिक्त प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन क्या प्राइवेट और स्वयंपाठी विद्यार्थियों को भी प्रमोट किया जाएगा या नहीं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, अब यह स्थिति क्लियर हो गई है और जो स्वयं पाठी और प्राइवेट विद्यार्थी है उनको भी प्रमोट किया जाएगा। पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपनी चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये दोस्तों आप देख सकते हैं जी राजस्थान का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट मैं आपको दिखा रहा हूं और वहां पर ये ट्वीट किया हुआ देखिए दोस्तों, राजस्थान के लाखों विद्यार्थियों के लिए बड़ी खबर, यूनिवर्सिटी ने स्वयं पाठी विद्यार्थियों को प्रमोट करने का लिया फैसला, अंतिम वर्ष को छोड़कर सभी विद्यार्थियों को प्रमोट करने का लिया फैसला। तो यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं, फाइनल ईयर के अतिरिक्त जितने भी प्राइवेट या नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट हैं उनको भी दोस्तों प्रमोट किया जाएगा। ये बड़ी जीत हुई है दोस्तों हम सब विद्यार्थियों की जो लगातार ये संघर्ष कर रहे थे कि हमारे प्राइवेट विद्यार्थी है उनको भी प्रमोट किया जाए, क्योंकि उनको भी कोरोना संक्रमण का खतरा उतना ही ज़्यादा है जितना नियमित विद्यार्थियों को है। आज हमारी ये दोस्तों बड़ी जीत हुई है। फाइनल के विद्यार्थियों को तो दोस्तों प्रमोट नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद उनकी परीक्षाएं होना अनिवार्य है। आगे दोस्तों आप ये देख सकते हैं, यूजी और पीजी के विद्यार्थियों को अगला अगले पंद्रह दिनों में किया जाएगा प्रमोट, तो वहीं अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों की परीक्षा होगी नियमित विद्यार्थियों के साथ। तो यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि अंडर ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की बात करूं तो उनको दोस्तों मैं आपको बता दूं अगले पंद्रह दिनों में है वो प्रमोट कर दिया जाएगा। और जो पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन में एम ए, एम एस सी या एम कॉम के विद्यार्थी हैं उनको भी अगले पंद्रह दिनों में दोस्तों प्रमोट कर दिया जाएगा। हालांकि जो फाइनल ईयर के विद्यार्थी हैं उनकी रेगुलर स्टूडेंट्स के साथ में ही है वो परीक्षाएं करवाई जाएगी। अब दोस्तों हमारी मांग ये है कि फाइनल ईयर की जो परीक्षाएं हैं वो online open book examination mode के आधार पर करवाई जाए। जो जो विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षाएं देने में समर्थ है उनके लिए ऐसा आयोजन किया जाए। और जो विद्यार्थी दोस्तों, कुछ विद्यार्थी ऐसे भी है जो ग्रामीण परिवेश में है वो रहते हैं, जिनके पास में डेस्कटॉप या फिर मोबाइल की सुविधा नहीं है, उनके लिए ऑफलाइन Exam का भी है दोस्तों वो ऑप्शन रखा जाए। जो विद्यार्थी जिस मोड से Exam देना चाहिए उसे उस मोड से है उसका Exam ले लिया जाए। उससे प्रशासन को भी दोस्तों आसानी होगी, विद्यार्थियों के लिए भी आसानी होगी, उनकी परीक्षाएं भी हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट और यूजीसी की गाइडलाइन की पालना होकर जल्द निर्णय भी निकल जाएगा दोस्तों, रिजल्ट भी आ जाएगा। तो यही हमारी दोस्तों मांग है, लगातार हम इसको लेकर के संघर्ष कर रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा लें। धन्यवाद।